सुनिए मेरा नाम रोहन है क्या आप मुझे बुटा सकती हैं कि आप कंप्यूटर से कौन-कौन जी सेवाईं प्रदान करती हैं हाँ बिल्कुल मेरा नाम गीता है और जैसा कि आप देख रहे हैं कि मेरे पास इंटरनेट सुविधा योक्त एक कंप्यूटर है जिसके जरिये मैं विभिन सेवाईं जैसे रेल टिकेट की बुकिंग, विभिन प्रकार की सूचनाय जानने में बिजली व मोबाइल फोन के बिलों का बुकतान, बैंक से लेंदेन, पैन कार्ड, पासपोर्ट का आवेदन, आधी-ाधी सुविधाईं प्राप्त करा सकती हूँ अच्छा, इसका मतलब बेरे गाव वालों को इन कामों के लिए शेहर जाने की ज़रुद नहीं है? नहीं, बिल्कुल नहीं, यदि गाव में इंटरनेट युक्त कंप्यूटर सुविधा उपलब्ध है, तो गाव वालों को इन सुविधाउं को प्राप्त करने ही दू, शेहर जाने की आवश्यक्ता नहीं है अरे, ये तो बहुत ही अच्छा है, मुझे पूरा विश्वास है कि यह सब जानकर गाव वाले भी नहीं तरह बहुत प्रसन होंगे हाँ, बिल्कुल, आप इन्हें गाव वालों को अवश्य बताएए हाँ, बिल्कुल, आप इतनी दूर गए बगैर अपना बिजली का बिल भुक्तान यहीं से कर सकते हैं ऐसा है, तो ये मेरे लिए बहुत ही सुविधा जनक होगा क्या आप कम्प्यूटर के जरिये फसल के बजारू भाव भी बता सकती हैं? हाँ, बिल्कुल, मैं कम्प्यूटर पर इंटरनेट के जरिये बरतमान में फसल के भाव भी बता सकती हूँ यह तो अश्यरे जनक है कि हम यह सारी सुविधाएं गाउं में भी प्राप्त कर सकते हैं हाँ, इंटरनेट के जरीए यह सभी सुविधाएं आप अपने गाउं में ही प्राप्त कर सकते हैं मैंने सुना हैं कि आज कल इंटरनेट की सुविदा मुबाइल फोन तर भी उपलब्द है, क्या ये सत्य है? हाँ रोहन, न केवल मुबाइल फोन बलकि आज कल लोग स्मार्ट फोन अत्वा टाबलेट पर भी इंटरनेट कनेक्शन का उप्योग बहुत सारे कामों के लिए करते हैं ये सब सुनने में बहुत रूचिकर लगता है, क्या आप मुझे कम्प्योटर, स्मार्ट फोन और टाबलेट के बारे में सिखा सकती हैं? बिलकुल रोहन, कृपया बैट जाईए मैं आपको कम्प्यूटर, स्मार्टफोन और टाबलेट के बारे में और अधिक बताती हूँ बाकी आप लोग भी बैट जाईए जिससे मैं आप सभी को डिजितल यंत्रों के बारे में और अधिक बता सकूँ सबसे पहले हम यह सीखते हैं कि कम्प्यूटर क्या है कम्प्यूटर एक इलेक्ट्रोनिक यंत्र है जिसका उपयोग, आकड़ों, वसूचनाओं के संकलन, वर प्रसंसकरन के लिए किया जाता है कम्प्यूटर के जरिये मीलों दूर रहने वाले परिवार के सदस्यों वो मित्रों से जुड़ा जा सकता है रेल टिकट बुक कराई जा सकते हैं, बैंक खाते में लेंदेन किया जा सकता है सूचनाए एकत्रित की जा सकती है खेल खेले जा सकते हैं गाने सुने जा सकते हैं और सिनेमा पिच्चर देखी जा सकती है अब हम कम्प्यूटर वो उसके विभिन हिस्सों के बारे में सीखते हैं पर दिखने वाले सभी आइकन्स सॉफ्ट्वेर होते हैं हां रोहन, सॉफ्ट्वेर कम्प्यूटर में प्रोग्राम होते हैं जिनसे हम भाती-भाती के काम करते हैं अब हमें विभिन उपकर्णों के विशे में जानना चाहिए जिनसे कम्प्यूटर बनता है कम्प्यूटर के तीन अंग होते हैं पहला, Input Device दूसरा, Processing Device तीसरा, Output Device जैसे एक ट्राक्टर को चलने के लिए डीजल अथवा पेट्रोल की आवशक्ता होती है ठीक, उसी तरह कम्प्यूटर में डाटा भरने निर्देश अथवा सूचनाय संकलित कर विभिन कारे करने के लिए उपकर्णों की आवशक्ता होती है इन चित्रों को देखो ये कुछ Input Devices हैं जिनका प्रयोग कम्प्यूटर में होता है ये Input Device निम्न है Pen Drive, Mouse, Keyboard, CD, Microphone Keyboard और Mouse प्राथमिक Input Devices हैं यह बिल्कुल Type Writer के Keyboard की तरह दिखता है हाँ, इसमें कुछ अतरिक बटन अवश्य है सामाने Keyboard के बटनों के साथ इसमें कुछ अंक एवं विशेश बटन अवश्य होते हैं क्या आप मुझे बताएंगी कि इन विशेश बटनों का प्रयोग किसले किया जाता है अंक बटनों की सहायता से कैलकुलेटर की भाती कम्प्यूटर में अंक भरे जाते हैं नविकेशनल बटन मार्ग दर्शक बटन होते हैं जो मॉनिटर पर पेज दिखने में सहायक होते हैं प्रोग्राम में पेज अप बटन विशे के दिखने वाले भाग और करसर को स्क्रीन पर आगे बढ़ाता है प्रोग्राम में पेज डाउन बटन विशे के दिखने वाले भाग और करसर को स्क्रीन पर पीछे करता है प्रोग्राम में Home बटन करसर को विशे के आरंभ में ले जाता है प्रोग्राम में End बटन करसर को विशे के अंतिम लाइन में ले जाता है प्रोग्राम में ये तीनों बटन संपादन बटन कहे जाते हैं जो कम्प्यूटर में पठनिय विशे में संशोधन करने में सहायक होते हैं ज्यादतर लेक संपादन प्रोग्रामों इंसर्ट बटन का प्रयोग किसी लेक में शब्दों को भरने और लिखावट पर शब्दों के पुनरलेखन में होता है ये चारो बटन दिशा निर्देशक बटन केहलाते है ज्यादतर लेक संपादन प्रोग्रामों में उपर की तरफ तीर के निशान वाला बटन करसर को स्क्रीन पर उपर की और ले जाता है की तरफ तीर के निशान वाला बटन करसर को स्क्रीन पर दाएं की और ले जाता है क्या तुम F1 से F12 तक के बटनों को देख रहे हो? यह बटन फंक्शन बटन कहलाते हैं यह बटन कंप्यूटर पर सक्रीय प्रोग्राम के अनुसार निर्दिष्ट किये गए विशेश कारे को निश्पादित करते हैं ज्यादतर प्रोग्रामों में इसके बटन चल रही प्रक्रिया समाप्त कर देता है अब तक हमने कीबोड के विभिन बटनों के बारे में सीखा अब हम माउस के बारे में सीखते हैं माउस एक दिखाने निर्देशन करने वाला यंत्र है जिसका प्रयोग कंप्यूटर स्क्रीन पर दिखने वाले विशे आइकन्स को इंगित कर उनसे परस पर संबंद बनाने में होता है आप देखेंगे कि जैसे ही माउस चलाया जाता है वैसे ही माउस चलाया जाने की दिशा में एक छोटा तीर स्क्रीन पर चलता है इस तीर को पॉइंटर कहते हैं पॉइंटर की सहायता से कंप्यूटर को प्रक्रिया के लिए डाटा वर निर्देश उपलब्द कर आए जा सकते हैं माउस पर दो बटन भी होते हैं बाया बटन और दाया बटन माउस के दोनों बटनों के बीच में एक खूमने वाला चक्का भी होता है जिसकी मदद से प्रलेक या डॉक्यूमेंट और वेब पेज पर आसानी से चला जा सकता है ये माउस द्वारा किये जा सकने वाले कुछ कारे हैं माउस के बाया बटन को एक बार दबा कर स्क्रीन पर किसी प्रोग्राम को चुना चा सकता है माउस के बाया बटन को लगातार दो बार बिना किसी अंतराल के दबा कर क्लिक कर किसी प्रोग्राम के अंदर प्रवेश किया चा सकता है माउस के दाया बटन को दबाए जाने पर इंडेक्स मिनू खुलेगा घूमने वाला चक्का स्क्रीन पर पेज को उपर नीचे खिसकाने में हमारी सहायता करता है जिस तरह दानों से भूसी निकालने या गेहू को पीसने में ग्राइंडिंग मिल एक प्रोसेसिंग मशीन की तरह काम करती है उसी तरह कम्प्यूटर में वह यंत्र जो डाटा संग्रहन और संरक्षन को नियंत्रित करते हैं वह प्रोसेसिंग डिवाइस कहलाते हैं कम्प्यूटर प्रोसेसर या CPU प्रोसेस की जाती है फिर कम्प्यूटर के मेमरी या RAM में संरक्षित की जाती है जिस तरह दानों से भूसी निकालने या गेहूं को पीसने में grinding mill एक processing machine की तरह काम करती है जिस तरह अनाज और भूसे को अलग-अलग करने वाला thresher एक output machine है उसी तरह computer के साथ परिनाम को दिखाने के लिए जो यंत्र प्रयोग में लाए जाते हैं उन्हें output यंत्र कहते हैं Monitor एक बहुत ही सामाने output यंत्र है Monitor screen है जिसका प्रयोग आउट्पुट जैसे शब्दों, अंकों वचित्रों को देखने में होता है Monitor दो तरह के होते हैं Cathod Ray Tube और Flat Panel Display Printer computer से प्रसंस्कृत डाटा लेता है जिसे Soft Copy कहते हैं और उसे चापकर निकालता है जिसे Hard Copy कहते हैं Computer पर दिखने वाले किसी चित्र या लेक को Soft Copy कहते हैं तथा उसे के चपे हुए को Hard Copy कहते हैं Printer तीन तरह के होते हैं Inkjet Printer, Laser Printer और Dot Metrics Printer Speaker एक Output यंत्र जिसके द्वारा हम आवाज सुनते हैं Speaker के बिना हम गाने अत्वा आवाज विश्यों आदी को सुन नहीं सकते Headphone कम्प्यूटर से आवाज आउटपुट देता है ये Speaker की तरह कोते हैं किन्तु इन्हें कानों पर पहना जाता है इसलिए एक समय में केवल एक ही व्यक्ती Output सुन सकता है Projector एक Output यंत्र है जिससे किसी लेक या चित्र को समतल स्क्रीन पर दिखाया जाता है अधिकतर प्रजेक्टर का प्रयोग सम्मेलनों में या प्रस्तुती करण में होता है जिसके द्वारा प्रदर्शित होने वाले कई लोग एक साथ देख सकते हैं अब तक हमने कई तरह की Input, Processing व आउटपुट डिवाइसों के बारे में चाना है अब हम लोग मज़िदार गतिविधी में भाग लेंगे जिस तरह तुम्हारा दिमाग बहुत सी आवश्यक चीजों को याद रखने में तुम्हारी मदद करता है उसी तरह Computer Data संचित करता है जिसे Computer Memory कहते हैं Computer की Memory दो तरह की होती है प्राथमिक अथवा मुख्य Memory और दुटियक Memory मुख्य प्राथमिक Memory बहुत तेज है इसे RAM कहते हैं इसका Earth Random Access Memory अथवा RAM होता है Computer की गती RAM पर निर्भर करती है Data और निर्देश मुख्य Memory में संचित रहते हैं जहां से ये Process कर Result प्राप्त करने के लिए CPU में पुनह प्राप्त किये जा सकते हैं RAM वह Memory होती है जहां सारे Program संचित किये जाते हैं Computer की गती RAM पर निर्भर होती है Cache Memory वह Memory है जो RAM का अंग होती है और Processor के बहुत पास होती है इसका प्रयोग Processing गती को सुधारने में किया जाता है प्राप्तमिक Memory सीमित होती है इसलिए असीमित डाटा को सुरक्षित करने के लिए द्वित्यक Memory का प्रयोग करते हैं चुकि कम्प्यूटर द्वित्यक Memory पर सुरक्षित डाटा को सीधे प्रोसेस नहीं कर सकता अतय प्रोसेस करने के लिए पहले RAM पर उसकी नकल तयार की जाती है ये कुछ डिवाइस हैं जो द्वित्यक Memory की तरह कारे करती है Pen Drive, Hard Disk और DVD तो एक कम्प्यूटर डाटा कोबने Memory में कैसे सुरक्षित करता है? कम्प्यूटर सभी सूचनाएं केवल दो अंकों 0 और 1 में संचित करता है एक अकेली binary digit अर्थात 1 अथवा 1 0 को bit कहते हैं 8 bits के group को 1 byte कहते हैं इस सार्णी को देखो इसमें bits और bytes के बीच की संबंध को दिखाता है निर्देश जो कारे पूरा करने और hardware को नियंतरत करने के लिए प्रयोग किये जाते हैं Software कहलाते हैं Software programs निर्देशों का योजनाबद क्रमवार समू है जो computer को निर्देशित करते हैं कि क्या करना है और कैसे करना है Software दो प्रकार के होते हैं Application Software और System Software Application Software वो प्रग्राम होते हैं जो उप्योग करता को computer में विशिष्ट कारे को पूरा करने में मदद करते हैं Microsoft Word और Open Office Draw Application Software के उदाहरन हैं जो प्रग्राम computer हाडवेर से सीधे जुड़े होते हैं System Software कहलाते हैं Computer चलाने के लिए आपको एक Operating System की आवश्यक्ता होती है जो एक System Software है हमारे आगे बढ़ने से पहले इस Activity में भाग लेते हैं गिता ये सब रुचिकर है मैंने पहले कभी भी computer नहीं चलाया है क्या तुम मुझे बता सकती हो कि computer कैसे स्थापित किया जाता है और कैसे चलाया जाता है अवश्य जाचा मैं सब कुछ समझा दूगी सबसे पहले मैं आपको computer के विभिन अंगों से परिचित कराती हूँ यह monitor है यह television की तरह है और इसकी screen पर output देखा जाता है यह system box है इसमें central processing unit अर्थात CPU होता है यह CPU ही computer का मुख्य दिमाग होता है यह keyboard और mouse हैं यह दोनो input device हैं जिसके द्वारा computer में data भरा जाता है computer को जोडने के लिए सबसे पहले उसे maze पर रखिए तब system box के बगल में monitor रखिए system box के पीछे का भाग देखिए इसमें विभिन डिवाइसें जोडने के लिए खाचे बने हैं जिने port कहते हैं अब इस तरह से monitor system से जोड़ा जाता है system box video port को VGA port कहते हैं इससे monitor को जोडने वाले तार को VGA cable कहते हैं VGA cable के एक सिरे को system के VGA port से तथा दूसरे को monitor से जोड़ा जाता है keyboard दो प्रकार के connector वाले होते हैं keyboard को connect करने के लिए उसके connector को system के उप्युक्त port में जोड़ा जाता है mouse तीन प्रकार के connector वाले होते हैं mouse को connect करने के लिए उसके connector को system के उप्युक्त port में जोड़ा जाता है उसी तरह यदि आप printer को जोड़ना चाहते हैं तो उसके connector जो इन दो में से किसी एक प्रकार का हो सकता है समानांतर port अथवा USB port को system के उप्युक्त port में जोड़ दें अब हम computer को बिजली के main board से कैसे जोड़ सकते हैं computer दो बिजली supply के तारों के साथ आता है एक बिजली supply तार को system unit के बिजली supply plug में तथा दूसरे तार को monitor के port से प्लग करें उसके बाद दोनों तारों को बिजली के port से या UPS से जोड़ें क्या आप हमें दिखा सकती हैं कि computer को कैसे जोड़ते हैं बिल्कुल computer चालू करने के लिए निम्न कारिवाहियों का अनुसरन करें पहले system unit वह monitor दोनों की बिजली supply चालू करें तब system unit का power button दबा कर उसे चालू करें वह monitor का power button दबा कर उसे चालू करें अब कुछ क्षण इंतिजार करें और देखें कि monitor पर डिस्प्ले आने लगा है इसे boot screen कहते हैं धीरे-धीरे सभी software लोड हो जाएं तो computer प्रयोग के लिए तयार है धन्यवाद गीता, पहली बार न केवल computer को देखा है बलकि उसे चालू करना भी सीखा है हाँ, computer के विशी में यह सब बताने के लिए धन्यवाद दीदी अब क्या आब हमें mobile phone वो tablet के बारे में भी बता देंगी बिल्कुल रोहन, मैं तुम्हें सिखाऊंगी कि mobile phone वो tablet कैसे चलाते हैं हाँ, मैं भी इन चीज़ों के बारे में सीखना चाता हूँ हाँ, पहले हम mobile phone वो tablet के विभिन अंगों, कार्यों वो उप्योगों के बारे में चानते हैं जैसे आप जानते हैं कि basic mobile phone एक ऐसा यंत्र है, जिससे आप call कर सकते हैं call प्राप्त कर सकते हैं, वो message लिख कर भेज सकते हैं, वो प्राप्त कर सकते हैं आधुनिक mobile phoneों में कई तरह की विशिष्टाएं होती हैं, जैसा की internet, खेल, कैमरा, वीडियो गेम और मार्ग निर्देशन प्रनाली, यह phone smartphone कहलाते हैं कुछ mobile phoneों में दो-दो SIM card एक साथ ही fit हो जाते हैं, इन्हें dual SIM phone कहते हैं फोन के विभिन अंगों को देखें गिता, क्या तो मुझे दिखा सकती हो कि phone में SIM व बैटरी कैसे डालते हैं? बिल्कुल, बस निम्न प्रक्रियाओं का अनुसरन करें पहला, phone को switch off कर दें और पीछे का cover निकाल दें उसके बाद phone की battery निकाल दें तब SIM खाचे में SIM डाल दें अंत में battery वक कवर पुनह लगा दें और phone को चालू करें धन्यवाद गीता, मुझे phone की battery चार्ज करने में भी समस्या होती है चिंता ना करें, बस निम्न प्रक्रियाओं का अनुसरन करें पहला, charger को दिवार पर बिजली के बोर्ड में लगाएं तब charger को phone में लगाएं कुछ समय बाद, जब mobile battery फुल दिखाए तो पहले charger को phone से निकालें, फिर दिवार से निकालें मैं आपको सिखाती हूँ कि phone के बटनों को lock वो unlock कैसे किया जाता है हमें बटनों को lock क्यों करना चाहिए? चाचा, जब आप लंबे समय तक phone का प्रयोग न कर रही हूँ तो उसे lock करके रखना अच्छा होता है इसकी यह प्रक्रिया है phone lock करने के select menu पर जाईए और star बटन दबाईए अब यह lock कैसे खुलेगा? इसे खोलने के लिए phone का unlock बटन दबाईए और तब star बटन दबाईए में पास यह नया mobile है और मुझे यह तक नहीं पता है कि इसकी विशेशताएं कैसे देखें? आप अपने mobile के विशेशताएं देखने के लिए पहले menu icon चुएं या menu button दबाईं जिससे phone के सारे feature दिखाई पढ़ने लगेंगे और पीछे जाने के लिए पीछे icon को चुएं या button को दबाईं पुनहा आरंभ में जाने के लिए home icon को चुएं या button को दबाईं basic phone अथवा touch screen phone, ringtone, गंटी बदलने के लिए name प्रक्रिया अपनाएं basic phone के लिए पहले menu चुने फिर setting, तब tone चुने और फिर खिसक कर ringtone पर जाएं तब gallery खोलने के लिए खिसक कर gallery पर जाएं जहां पर कई ringtoneों की सूची दिखाई देगी अब आप अपनी इच्छा अनुसार tone का चैन कर सकते हैं टाच स्क्रीन फोन ringtone बदलने की प्रक्रिया पहला home icon को चुए फिर menu icon को चुए फिर personalization settings icon को चुए फिर setting icon को चुए फिर profile setting icon को चुए तब ringtone या notification ringtone icon को चुए तब ringtone की सुची में खिसक कर अपनी इच्छा अनुसार ringtone चुने तब ठीक OK icon को चुए मैं अपने फोन में alarm सेट करना चाहता हूँ क्या सुबह जल्दी alarm सेट करने में आप मेरी मदद कर सकती हैं निम्न प्रक्रिया से आप swim कर सकते हैं बेसिक फोन के लिए पहले menu में अनुपयोग चुने फिर alarm घड़ी उसके पश्चात alarm का समय सेट करके सेव चुने फिर खिसक कर ringtone पर जाएं यदि आप alarm को दोहराना चाहते हैं तो चैन के विकल्प में जा दोहराना फिर दिनों का चैन कर संपन चुने टच स्क्रीन फोन में निम्न प्रक्रिया अपनाएं पहले मेनू को चुएं तब घड़ी को चुएं तब अलाम को चुएं अलाम का समय सेट करके सेव चुने दी दी क्या आप हमें टाबलेट के बारे में बता सकती है? हाँ जरूर मैं अभी बताने ही वाली थी टाबलेट एक compact device है जो एक smartphone अत्वा एक laptop अत्वा computer की तरह है आजकल टेबलेट अपने सुविधा जनक आकार और feature के सरल उप्योग के कारण बहुत लोकप्रिय हो गए है इनका उप्योग हम इंटरनेट पर browser mail चेक करना, download और किताबें पढ़ने, game खेलने वीडियो देखने के अलावा संगठक के रूप में किया जा सकता है टेबलेट विभिन प्रकार के होते हैं यहाँ पर कुछ है booklet टेबलेट PC का सबसे सरलतम रूप है जो किताब की तरह तिखता है इस device के दोनों तरफ डिस्पले होता है और इसकी कारेप्रणाली दोनों तरफ चूने से कारे करती है यह हस्तलेक को पहचानने वाला software होता है जो तुम्हें स्क्रीन पर वैसे ही लिखने की अनुमती देता है जैसे कि आप पेपर पर लिख सकते हैं स्लेट सबसे साधारन और सबसे ज्यादा पाया जाने वाला tablet PC है जो अधिकतर मनुरंजन के लिए फिल्म देखने के लिए इंटरनेट चलाने के लिए वीडियो देखने, वीडियो कॉल करने और दोस्तों के साथ चैट करने के लिए प्रयोक किया जाता है Convertible Tablet लगभग पारम परिक लैप्टॉपों की तरह के ही होते है इसमें बस एक बड़ा फर्क यह होता है कि इनसे टच स्क्रीन डिस्प्ले होता है जिसे 180 डिग्री तक घुमाया भी जा सकता है Hybrid Tablet में Slate और Convertible Tablet दोनों के सबसे अच्छी विशेशताएं सम्मिलित होती है Hybrid Tablet अलग हो सकने वाले Keyboard के साथ आते हैं जो की दिये गए Slot के जरिए Slate PC में जोड कर Tablet PC में बदले जा सकते हैं एक Rugged Tablet उन उपयोग करताओं के लिए अच्छा है जो कठिन वातावरन परिस्थितियों में कारे करते हैं इनके अंदर की Hard Drive जटकों को सहन करने वाली और इनका सुरक्षात्मक क्वच इन्हें काफी टिकाऊ बनाता है यह एक बात आपके लिए ध्यान में रखना अति आवश्यक है कि प्रतम बार इनका उपयोग करने से पूर्व इनकी बैटरी को कम से कम 6-7 घंटे चार्ज करना चाहिए जब तक कि बैटरी पूर्ण रूप से चार्ज ना हो जाए हम बैटरी कैसे चार्ज करते हैं? इन चर्णों का अनुसरन करो पहला केबल को चार्जिंग हेड में लगाएं और प्लग को स्टांडर्ड AC पावर में लगा दें डिवाइस अपने आप चार्ज होने लगती है डिवाइस के पूरा चार्ज होने के बाद चार्जर को प्लग से हटा देना चाहिए डिवाइस में उर्जा संरक्षन हेतू पावर सेव बटन को दबा कर स्क्रीन को बंद किया जा सकता है स्क्रीन को पुनह चालू करने के लिए यह प्रक्रिया दोबारा करें जब आपको डिवाइस बंद करनी हो तो निम्न चर्णों का अनुसरन करें पहले पावर बटन को कुछ क्षण के लिए दबा कर रखें तब टाबलेट को बंद करने के लिए मेनू खुलने पर दिखाई देगा तब पावर ओफ पर टच कर डिवाइस को बंद करें एक टाबलेट की होम स्क्रीन एप्लिकेशन फंक्शन मेनू के लिए स्टार्टिंग पॉइंट है आप अपनी होम स्क्रीन को एप्लिकेशन आइकन्स शॉर्टकर्ट फोल्डर को जोड़ करके कस्टुमाइज कर सकते हैं अतिरिक्त डिस्प्ले स्क्रीन के लिए स्क्रीन को दाएं अत्वा बाएं खिसकाएं तो तुमने सीखा कि कैसे लैप टॉप, कम्प्यूटर, मोबाइल फोन और टाबलेट को इस्तिमाल करते हैं अब हम इस प्रक्रिया में भाग लेते हैं